चानल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन दबायो वीडियों की लीटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकोन को दबाय धन्यवाद दोस्तो आफ इन क्वेच्शनों को देखेंगे और इन क्वेच्शनों का दोस्ता प्लोट उठाएंगे देखेंगे देखेंगे पहला क्वेच्शन आपका अंदरूड और ए भी होता है तो दोस्तों आभी फॉर लायाद रखेंगे हमेश्चा तो यहां पर देखें दोस्तों आपका एक जिगा पर च्वाइश है और बी की जिगा पर चौवीज है तो आप रख देंगे अंडरूड 6 गुणा 24 दोस्तों आप इनको यहां पर देखें गुणा करेंगे तो अंदर आपका 11 post NOR यहां पर आपका आ जायगा जोस्तों यहां पर क्या अंडरूड 1024 यह आपका यह आप 12 आ जाएगा जो जो ऑप्शन हो जाएगा जोस्तों आपका यहां पर पर बड़ान रुपात निकालना पड़ता है दोस्तों यह बिल्कुल आपका वैसी है जैसे आपको बड़ी भ्हंड़ाइब रहती है अलसाथ इस अब सभी आपके दोस्ते आपके पर भीनने के फॉम में आप पहली लिख दोगे इनको दो बट्टे तो क्या आपका लगभग आप निकाल लीजिए आप एक दो तीन पॉइंट तक दर्श्मुलप के बाद लगभग जीरो पॉइंट अब देखिए आपका यहां पर कितनी बार गया छे और छे छे तो इस तरह आपका आगया आपने यहां पर छोड़ दिया अब अगला जीरो करें तो दोस्ते आपका आपको छाय आपको आनुपात आपको बताना था तो बड़ाणुपात आपका पहला नतीन दिखाई दे रहा है तो बड़ा नुपात है दो नुपात है नपका हो जआए आपक्शन नमर आप यह वालाट टिक कर देंगे अब नश्क को यहां अगला question देखें दोस्तो बाल्टी P की धारता बाल्टी Q की धारता की तुलना में तिगुनी है एक खाली टंकी को भरने में बाल्टी P के 60 फेरे लगते हैं अर्था दोस्तो 60 बार डाली जाती है पानी की बाल्टी तो दोस्तो आपको बताना कि दोनों 7-7 कितने फेरे में भर पाएंगे दोस्तो आपका एक question बिल्कुल वैसे होता जिस तरह आपको बताना पड़ता है कि दो आदमी यहाँ पर अलग-अलग एक काम को इतने दिर्म करते हैं और मान लिए दोनों एक साथ अगर काम करेंगे तो कितने दिर्म कर लेंगे देखें दोस्तो पहले आप मान ल ढिल्म कितने फेरे लगते हैं 60 मतलब दोस्तों यहां पर दोस्तों पकरbas हैbonspex कि आपको बताने बताना कि मैं तु साथ 없이 अलगे दोनों के देखें दोस्तों x plus x बट्टे 3 हो जाएगा तो यह आप भाग देंगे तो आप solve कर लिए 60 x बट्टे यहापर इनको आप solve करेंगे तो 4 x इंटू 3 आपका आ जाएगा दोस्तो देखिए कार्ट के आपका कितना आ गया यह 45 आपका निकल के आ गया तो दोस्तो दोनों के कितने 15 km प्रति घंडे था 16 km प्रति घंडे की चाल से तै करते हैं यह दूरी तै करने में एक को दूसरे से 16 मिनट अधिक लगते हैं तो दूरी कितनी होगी दोस्तो देखिए पहले तो आपका आप एक निश्चित दूरी दिये मानिजी आपने डीमान ली अब देखिए आपको क्या दिया दोस्तों मैं आपर समय का अंतर आपको दिया दिखिए 15 km और 16 km प्रति घंडे की चाल से तै करते हैं लेकिन देखिए दोस्तों दोनों के बीच में कितना अंतर है 16 मिनट का अंतर है तो आप क्या करेंगे दोस्तो पहली बार में टाइम निकाल लेंगे टाइम बराबर आपको बताऊगा समय बराबर दूरी बट्टे 4 होता है तो T1 आपने निकाला तो दूरी तो आपकी D है बट्टे 4 15 है अपने D2 निकाला T2 निकाला तो आपने दोस्तो T2 आपको दिया D upon 16 तो दोस्तों आप इन दोनको अंतर निकालनेगे क्योंकि आपको अंतर यहाँ पर दिया T1 minus T2 ब्राबर आपको दिया यहाँ यहाँ पर 16 मिनट अर्थाथ 16 बटे 60 घंटे क्योंकि आपको घंटे में निकालना पड़ेगा अब दोस्तों आप यहाँ पर रख दीजे देखिए D बटे 15 मैनस D बटे 16 ब्राबर 16 बटे 60 दोस्तों आप इनको solve कर दीजे तो देखिए आपको क्या मिलता है पर 16 D मैनस 15 D ब्राबर दोस्तों यह आपका देखिए क्या था घंटा के यहाँ पर काटके यहाँ पर दोस्तों आपका 64 आएगा आपर यह अब देखिए दोनों को आपने घड़ा यहाँ पर D आगया तो D ब्राबर दोस्तों आपको कितना आगया 64 किलो मिटर तो दोस्तों यही आपकी क्या हो जाएगी दूरी हो जाएगी तो option नमर आपका डिवाला सही हो जागो दोस्तो अब देखें दोस्तों अगला question आपका देखते हैं अब देखें अगला question आपका क्या है 58 km प्रतिगंडे की चाल से या रही 165 मीटर लंबी train अपने सामने से 8 km प्रतिगंडे की चाल से आ रहे एक व्यक्ति को पार करने में कितना समय लेगी दोस्तों बहुत ही महत्पूर्ण question है देखिए जब एक train दोस्तों किसी व्यक्ति को पार करती है यदि वो रोका है दोस्तों तब उहाँ पर क्योंड ट्रेन की चाल आती है लेकिन यहाँ पर देखिए ट्रेन की चाल है एक आपकी चाल ट्रेन की है दोस्तों और एक चाल यहाँ पर आदमी की है जो इस तरह ही आ रहा है तो दोस्तों इस आदमी को पार करने में कितना टायम लेगा यह आपको बताना है देखें यहाँ पर क्या होता दोस्तो जब यहाँ पर ट्रेन चलेगी तो आदमी भी इधर को आएगा तो दोस्तो देखें दोनों यहाँ पर इस तरह चलेगे तो दूरी घंटेगी तो इसका मतलब दोस्तो दोनों के यहां पर बीच का क्या होगा जो आपको दोनों का पहले क्या निकालना पड़ेगा दोस्तो ट्रेन और आदमी का दोनों की चालों को जोड़के यहां पर एवरेज यहां पर चाल निकालने बड़ेगी अर्था जो चाल आगी दोस्तों यहाँ पर 58 प्लस 8 मराबर 66 किलोंटर प्रति घंटा और दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं यह मीटर मापको दूरी दिये तो आप यहाँ पर मीटर में बदल लिजी तो आप चाल को बदल देंगे 66 गुणा 5 बट्टे 8 कर देंगे आप तो दोस्तों यहाँ पर कायम आगई यहाँ की मीटर प्रतिस सेगन मागई और दोस्तों आप इनको भाग दे के आप निकालेंगे तो यह आपका यहाँ पर 55 बट्टे 3 मीटर प्रतिस सेगन आपका निकल के आगया अब आपको निकालना क तो दोस्तो यह आपका यहा पर नौ आता है लेकी कि पोया देखते हैं अगला दिया है दो कि शेट्रफल का अनुपात 4 अनुपात 3 है तथा इनकी उचाई का अनुपात तीन अनुपाद चार है तो दोस्तो आधार में लंबाईयों का अनुपाद आपको बताना है पहले तो दोस्तो आपको याँ पर देखें इनके तिर्वोज की एरिया बता होनी चाहिए दोस्तों तिर्भुज की एरिया आपके होती है एक बट्टा दो गुणा आधार और गुणा लंब अब देखिए आपको क्या क्या रिया है आप माले जिए आपर दोस्तों पहले आपर दोनों का अनुपाद दिया है शेत्रफलों का मानेजिए पहले वाले का है 4X और दूसरे वाले का मानेजिए 3X है क्योंकि दोस्त आपको अनुपाद दिया है यहाँ पर शेत्रफल का अनुपाद हो गया वैसे दोस्त आपको यहाँ पर उचायों का अनुपाद दिया है उचायों का पहला मानेजिए आपका यहां पर जो फोर एक्स और थी एक्स ते वह हमारे आपर एरिया के अब देखें आपका देखें जो कड़ जाएंगे यह कटने वाले और वाई भी गड़ गया क्या बचा आपको क्यों यहां पर बी वन अपन बीटू निकालना है तो बीवन अपन बीटू दोस्तों कितना आपका आपका यहां आपका और जाएक नाए घb